Hello everyone, I am Chanchal Soni and Forever business owner. आज मैं आप लोगों के साथ में शेयर करूंगी कि FLP में Bank Detail आप कैसे अपडेट कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये वीडियो बहुत शॉर्ट होने वाला है, तो वीडियो को बिना स्किप करें पूरा एंड तक देखना। साथ में दोस्तों, अगर मेरे चैनल पर पहली बार आ रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना, ताकि आपको ऐसे ही यूज़फुल कंटेंट लगातार मिलते रहे। अब आपको simply FLP India login Google पर डालना है। देन फर्स्ट लिंक खोलकर आपको जो लॉगिन डिटेल की विंडो खुलती है वहाँ पर लॉगिन कर देना है। लॉगिन करने के बाद में आपको कुछ इस तरह की विंडो खुलेगी। यहाँ पर आपको इंडिया क्विक लिंक्स पर जाना है। जैसे ही आप यहाँ पर जाते हो तो अपडेट बैंक डिटेल्स आपको शो हो रहा होगा, वहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आपको receive bonus recap on the web पर क्लिक कर देना है, देन सेव कर देना है। सेव करने के बाद में बोनस पेड ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आपको डायरेक्ट डिपॉजिट की पूरी डिटेल शो होगी, जहां पर आपको आपकी Bank Detail पूरी कंप्लीट फिल करनी है। आपको MICR कोड आपके बैंक की पासबुक पर मिल जाएगा और अगर आपको नहीं मिलता है तो आप सिंपली गूगल पर आपका जो बैंक है वो डालकर MICR कोड सर्च कर सकते हैं। ऐसे ही I F, I F S C code भी आपको सिंपली गूगल पर भी मिल जाएगा और आप चाहते हैं तो पासबुक से भी ले सकते हैं। अब ये डालने के बाद में आपको केवल एक बार सेव करना है। एक बार सेव करने पर आपकी डिटेल पूरी सेव हो जाती है। अगर आप दोबारा सेव करोगे तो पूरी डिटेल वापस से आपको फिल करनी पड़ेगी। अब आपकी Bank Detail पूरी तरीके से अपडेट हो गई है। इसका कंफर्मेशन मेल आपकी ईमेल आईडी पर आ जाएगा और अगर आपने इसमें कुछ गलती की है या फिर कुछ गलत इन्फॉर्मेशन फिल की है तो भी आपको FLP की तरफ से मेल आ जाता है और विद इन टू और थ्री डेज़ ये पूरा वेरिफिकेशन हो जाता है। और आजकल वैसे सर्विस फास्ट हो चुकी है तो ट्वेंटी फोर आवर्स में ही इसका अपडेट हो जाता है और आपको पूरा कंफर्मेशन मैसेज आ जाता है आपकी ईमेल के ऊपर। बस इसी तरीके से आपका पूरा Bank Detail इन्फॉर्मेशन फिल हो जाता है। Thanks for watching.